Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेवन का English lesson 4 हम पढ़ रहे थे। इस चैप्टर का नाम है the peacock our national bird. दोस्तों, इस चैप्टर से रिलेटेड दो वीडियो अपलोड हो चुका है, आपको दोनों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड पिछले वीडियो में हम लोगों ने इस चैप्टर के कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए थे। हमने बी पॉइंट टू पॉइंट फोर तक क्वेश्चन सॉल्व कर लिया था। आज के वीडियो में हम सी से स्टार्ट करेंगे, वर्ड स्टडी है, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे एंड then हम, अ, पूरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं नंबर सी का। यहाँ पे लिखा हुआ है correct the following misspelled words, यानी कि, अ, यहाँ पर जो वर्ड दिए गए हैं उसका स्पेलिंग गलत है, उसको हमें क्या करना है, सही करके लिखना है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर वर्ड लिखा हुआ है Peacock. Peacock का यहाँ पे, अ, गलत स्पेलिंग दिया गया है। तो Peacock का स्पेलिंग कैसे होता है, P E A C O C K, peacock. और यहाँ पे है नेशनल, नेशनल होगा N A T I O N O N A L, national. उसके बाद होगा यहाँ पे slender, S L E N D E R, peacock यानी मोर, नेशनल यानी राष्ट्र, स्लेंडर यानी कि दुबला। और इसके बाद होगा यहाँ पे plum, P L U M, plum मतलब होता है पंख। और इसका होगा decoration, D E C O R A T I O N, decoration यानी कि सजावट। नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट है match the words in column A with their meanings in column B. यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और इसी का मीनिंग कॉलम बी में दिया गया है। इन्हीं सब वर्ड का मीनिंग कॉलम बी में दिया गया है, हमें सही मीनिंग से इन्हें मैच करना है। जैसे कि वेरियस है, वेरियस का मतलब होता है डिफरेंट यानी अलग-अलग। तो वेरियस का यहाँ पे दिया गया है डिफरेंट, डिफरेंट का मतलब भी अलग होता है और वेरियस का मतलब भी अलग होता है। तो वेरियस को हम इससे मैच कर देंगे। ओवल यानी कि अंडाकार, तो इसका हो जाएगा एग लाइक, एग लाइक मतलब अंडे जैसा। डेवर, डेवर मतलब होता है निगलना और सोलो का मतलब भी होता है निगलना, तो इसको हम इससे मैच कर देंगे। मैचलेस यानी कि जिसका कोई मैच ना हो, जिसका कोई कंपेयर ही ना हो, तो उसको हम कहते हैं इनकम्पेरेबल, मतलब जिसकी तुलना नहीं की जा सके, ठीक है, उसको हम कहेंगे मैचलेस या फिर इनकम्पेरेबल। सेरेमनी, सेरेमनी मतलब होता है कोई फंक्शन, फंक्शन को हम कहते हैं, फंक्शन को हम कहते हैं सेरेमनी, ठीक है। सेरेमनी का फंक्शन से मैच कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, write ten words with the suffix less as shown in the examples. Suffix, suffix क्या होता है? जैसे कि ये वर्ड है, ठीक है, और इसमें ये प्लस क्या गया है, लेस, तो लेस क्या है, सफिक्स है। लेस यहाँ पे क्या है, सफिक्स। अगर वर्ड के पहले कोई वर्ड रहता इस तरह का लगा हुआ तो वो हो जाता प्रीफिक्स, वो क्या हो जाता, प्रीफिक्स। जैसे कि ऑनेस्ट, ऑनेस्ट होता है, और ऑनेस्ट में हम पहले क्या लगा देंगे, डी आई एस, उसके बाद ऑनेस्ट लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम जब लिखेंगे तो ये वाला जो वर्ड है डी आई एस, डिज, तो ये कहलाएगा प्रीफिक्स। और यहाँ पे क्या है, सफिक्स है, जिसको हम हिंदी में उपसर्ग और प्रत्यय कहते हैं। तो ऐसा ही हमें दस वर्ड लिखना है जिसमें लेस सफिक्स लगा रहे हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ वर्ड लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं careless, care plus less, care plus less हो जाएगा careless. Endless, E N D L E S. Matchless यानी कि जिसका तुलना नहीं किया जा सके, यूजलेस यानी कि जिसका उपयोग नहीं किया जा सके, केयरलेस मतलब जिसकी, जिसकी चिंता ना हो, एंडलेस यानी जो ख़त्म ना हो, फियरलेस यानी जिससे डर ना हो, फियरलेस यानी बिना डर के, बिना डर के, F E A R L E double S, fearless. Hopeless यानी जिसे आशा ना हो, ठीक है, होप मतलब होता है आशा, होपलेस मतलब बिना आशा के। हेल्पलेस, हेल्प का मतलब होता है मदद, और हेल्पलेस मतलब हो जाएगा बिना मदद के, यानी कि हेल्पलेस। रेस्टलेस, रेस्ट का मतलब होता है आराम, और रेस्टलेस का मतलब हो जाएगा बिना आराम के, रेस्टलेस। टेस्टलेस, टेस्ट का मतलब होता है स्वाद, और टेस्टलेस का मतलब हो जाएगा स्वादहीन, मतलब बिना स्वाद के, टेस्टलेस। इमोशन, इमोशन मतलब होता है भावना, इमोशनलेस मतलब हो जाएगा बिना भावना के, यानी भावनाहीन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इमोशन, इमोशन इसमें लगा देंगे लेस। मीनिंगलेस, मीनिंग का मतलब होता है अर्थ, और मीनिंगलेस का मतलब हो जाएगा अर्थहीन, यानी बिना अर्थ के। तो यहाँ पे हम लिखेंगे M E A N I N G, meaning, meaningless. Featureless, feature का मतलब होता है विशेषता, गुणवत्ता। तो फीचर मतलब होता है विशेषता, और फीचरलेस का मतलब हो जाएगा जिसमें कोई विशेषता ही नहीं है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे feature, F E A T U R, featureless.
तो ये हो गया हमारा question number C point three. Next question देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है हमारा ग्रामर। ग्रामर में दिया गया है look at the following sentences. यहाँ पर इस सेंटेंस को देखना है। पहला सेंटेंस हम देखते हैं, when the sky is overcast with clouds the peacock dances with delight. यानी कि जब आकाश में बादल घिर जाता है, ओवरकास्ट मतलब बादल घिर जाना, स्काई इज ओवरकास्ट यानी जब आकाश में बादल घिर जाता है, with clouds the peacock dances with delight. जब आकाश में बादल घिर जाता है तो मोर जो है वो बहुत ही प्रसन्नता के साथ नाचता है। Has anyone seen a peacock without feathers, यानी कि किसी ने आ, मोर को बिना पंख के देखा है। तो यहाँ पर विद और विदाउट को अंडरलाइन किया गया है, तो इसी के बारे में नीचे दिया गया है। In the sentences given above with relates sky and clouds. With जो है ये किसके लिए लगाया गया है, किससे रिलेट करता है, स्काई, स्काई से, स्काई से और क्लाउड से, ठीक है। तो विद स्काई और क्लाउड के लिए ही लगाया गया है। फिर नेक्स्ट है similarly in the second sentence, और दूसरे सेंटेंस में without relates a peacock and feathers. Without किससे रिलेट कर रहा है, पीकॉक और फेदर्स से। Both with and without in this sentences are preposition. तो दोनों ही सेंटेंस में विद और विदाउट जो है वो क्या है, प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन का हिंदी मीनिंग होता है पूर्वसर्ग। प्रीपोजिशन को हम आगे पढ़ेंगे, पहले हम इसको पढ़ लेते हैं। A preposition is a word which is used before a noun or pronoun to establish relation of that noun or pronoun with the other words in the sentences. With is used in the sense, sense of having, uh, whereas without gives the sense of not having. यानी कि विद का मतलब होता है, विद का मतलब होता है आ, साथ, विद का मतलब होता है साथ, विदाउट मतलब होता है मतलब साथ नहीं। With is used also in the sense of company, of togetherness, to show an association with an instrument etc. यहाँ पर दिया गया था कि प्रीपोजिशन जो है, प्रीपोजिशन का यूज नाउन यानी कि संज्ञा या सर्वनाम के पहले उसके रिलेशन को दिखाने के लिए किया जाता है। और नाउन और प्रोनाउन, नाउन या प्रोनाउन में, प्रोनाउन के साथ इस वर्ड का सेंटेंस में यूज होता है। और विद का मतलब हो गया हैविंग यानी साथ में, और विदाउट का मतलब हो गया नॉट हैविंग यानी कि साथ में नहीं। तो with is used also in the sense of company, यानी कि विद का यूज कंपनी यानी कि साथ के लिए होता है। तो विद का कंपनी या फिर टुगेदरनेस के सेंस में यूज होता है। तो यहाँ पर इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दिया गया है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम लोग प्रीपोजिशन को अच्छे से समझ लेंगे, देन हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए देखते हैं प्रीपोजिशन का डेफिनेशन और इसका हिंदी मीनिंग। प्रीपोजिशन का मतलब होता है पूर्वसर्ग या फिर संबंध सूचक अव्यय। इसका डेफिनेशन है यानी परिभाषा है, a word used a phrase that is used before a noun और a noun a pronoun to show place, time, direction etc. इसका हिंदी मीनिंग हो गया स्थान, समय, दिशा आदि के संकेत के लिए संज्ञा या सर्वनाम से पहले प्रयुक्त शब्द या वाक्यांश पूर्वसर्ग है। वाक्यांश, इसी का इंग्लिश मीनिंग है फ्रेज। वाक्यांश, फ्रेज का मतलब होता है वाक्यांश। ठीक है, यहाँ पर कुछ प्रीपोजिशन दिया गया है, in, into, on, to, at, with, by, without. Question में विद और विदाउट प्रीपोजिशन दिया गया है। इसके अलावा भी बहुत सारा प्रीपोजिशन होता है, मैंने यहाँ पर कुछ प्रीपोजिशन को लिखा है। Of, among, between, under, before, for, since, from, after, near, about, etc. In यानी कि में, इनटू यानी कि में, इन का मतलब भी में, इनटू का मतलब भी में, और ऑन, ऑन का मतलब होता है पर, टू का मतलब होता है की ओर, एट, एट का मतलब होता है में या पर, विद मतलब साथ, बाय के द्वारा, विदाउट, विदाउट का मतलब होता है के बिना, ऑफ, ऑफ का मतलब होता है का, के या फिर की, अमोंग, अमोंग का मतलब होता है के बीच, बिटवीन, बिटवीन का मतलब भी होता है के बीच, अंडर का मतलब होता है नीचे, बिफोर यानी कि पहले, फोर यानी कि फोर का मतलब होता है के लिए, सिंस का मतलब होता है से, और फ्रॉम, ये सब ग्रामर में यूज होता है, सिंस, फ्रॉम। आफ्टर, आफ्टर का मतलब होता है, आफ्टर का मतलब होता है बाद, नियर मतलब होता है पास, अबाउट मतलब होता है के बारे में। इस तरह का बहुत सारा प्रीपोजिशन होता है। और यहाँ पर मैंने कुछ सेंटेंस लिखा हुआ है। He is in the room, तो यहाँ पर इन क्या है, प्रीपोजिशन है, यानी कि वह कमरे में है। He is in the room यानी वह कमरे में है। He is going to school यानी कि वह स्कूल जा रहा है, तो टू यहाँ पे क्या है, प्रीपोजिशन है। I have no money for you यानी कि मेरे पास तुम्हारे लिए आ, कोई पैसा नहीं है, तो यहाँ पे फोर क्या है, preposition. He came at four o'clock यानी कि वह चार बजे आया, तो एट यहाँ पे टाइम के लिए क्या लगता है, एट लगता है। He came at four o'clock. My mother came by bus यानी कि मेरी माँ, मेरी माँ बस से आई थी, तो बाय यहाँ पे क्या है, preposition. The book is on the table, किताब कहाँ पे है, टेबल पे, किताब टेबल पर है, तो ऑन यहाँ पे प्रीपोजिशन है। तो इसी तरह से प्रीपोजिशन का यूज होता है। जब आप ग्रामर पढ़ेंगे और प्रीपोजिशन को जब आप डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से और समझ में आएगा प्रीपोजिशन।
चलिए हम इससे रिलेटेड दिए गए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन है tick the correct option in each of the following. यहाँ पर क्वेश्चन है, यहाँ पर सेंटेंस दिया गया he shoot the bird with या विदाउट अ गन। तो मतलब उसने बर्ड को यानी पक्षी को किससे मारा, गन से। विद होगा या विदाउट होगा, तो गन से मारा तो यहाँ पे विद होगा, विद, ठीक है। He shoot the bird with a gun. Next है a diabetic usually takes tea with या विदाउट शुगर, यानी कि जिस व्यक्ति को डायबिटिक बीमारी होती है यानी कि चीनी बीमारी होती है, वो यूजली सामान्यतः वो किस तरह का चाय का यूज करते हैं, तो वो यूज करते हैं विदाउट शुगर, विदाउट शुगर वाली यानी बिना चीनी वाली चाय का यूज करते हैं। वी राइट विद या विदाउट अ पेन और पेंसिल, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा with. We write with a pen और पेंसिल, हम लिखते हैं किससे, पेन से, पेन या पेंसिल से हम लिखते हैं, तो इसलिए यहाँ पे विद होगा। विदाउट देंगे तो गलत हो जाएगा, बिना पेन या पेंसिल के हम नहीं लिख सकते, इसलिए we write with a pen और पेंसिल। नेक्स्ट है the old man has lost his stick, यानी कि बूढ़े आदमी ने अपना छड़ी खो दिया। ही वेंट ऑन वॉकिंग, वो टहलने के लिए गए, विद या विदाउट ए स्टिक, वो टहलने के लिए गए विदाउट अ स्टिक। जब बूढ़े आदमी का, बूढ़े आदमी का जब स्टिक खो गया तो वो बिना छड़ी के ही टहलने गए। She was going to market with या विदाउट हर हस्बैंड, यानी कि वह बाजार जा रही है किसके साथ, अपने हस्बैंड के साथ। तो यहाँ पे क्या होगा, विद या विदाउट, यहाँ पे विद होगा। नेक्स्ट है let's talk, work in groups. Excessive use of chemical affects human beings as well as birds and animal, how. तो यहाँ पे ये कह रहा है कि केमिकल का यूज बहुत ज़्यादा जब होता है तो उसका असर जो है मानव और पशु पक्षियों पर भी होता है, कैसे? तो इसी टॉपिक पे हमें चर्चा करना है ग्रुप में, आप सबको ग्रुप बनाकर इसके बारे में बोलना है। और फिर यहाँ पे एफ नंबर में है कंपोजिशन में write a paragraph of about hundred words on the topic discussed in E above, यानी कि ई में जो ये टॉपिक दिया गया है इसी पर आपको इसी के डिस्कशन के बारे में सौ वर्ड लिखना है। चलिए हम इसको देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है दोस्तों, इसका आंसर देखते हैं। Excessive use of chemical affects human being, birds as well as animals, यानी कि बहुत ज़्यादा यूज़, केमिकल का बहुत ज़्यादा यूज़ करने पर उसका असर मानव, पक्षियों और जानवरों पर भी होता है। We know that excessive use of anything, हम लोग जानते हैं कि किसी भी चीज़ का ज़्यादा यूज़, ज़्यादा use has it bad effect, बुरा असर देता है। Use of chemicals in proper equation affect positively, मतलब केमिकल का यूज अगर हम सही मात्रा में करें, प्रॉपर इक्वेशन यानी कि सही मात्रा में करें तो उसका असर पॉजिटिव होगा, उसका असर पॉजिटिव होगा यानी सकारात्मक होगा। But when it is use excessively यानी कि लेकिन, लेकिन जब हम उसका यूज बहुत ज़्यादा करेंगे, इट कॉजेज डिस्ट्रक्शन यानी कि जब हम उसका यूज ज़्यादा करेंगे तो उसका असर बुरा होगा, ख़राब होगा और वो फसलों को बर्बाद कर देगा। इन इरिगेशन यानी कि जब हम सिंचाई करते हैं या फिर खेती का जो, जो भी काम करते हैं, the excessive use of chemicals and fertilizers pesticides damage यानी कि जब हम सिंचाई करते हैं और उसमें जो हम ये सब केमिकल देते हैं, फर्टिलाइज़र्स और पेस्टिसाइडर, तो वो फसलों को क्या करता है, बर्बाद कर देता है, डैमेज कर देता है। द क्वालिटी ऑफ क्रॉप्स यानी कि उसकी गुणवत्ता को, फसलों की गुणवत्ता को डैमेज कर देता है, कम कर देता है। Eating of such crop create may health related problems यानी कि जब हम उस अनाज को खाते हैं तो हमारे स्वास्थ्य में उस केमिकल से हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाती है, स्वास्थ्य से संबंधित बीमारियां हो जाती हैं। Chemical waste from the various factories thrown in rivers which pollute the water of rivers. मतलब केमिकल की बहुत सारी फैक्ट्रीज ऐसी भी है, अलग-अलग फैक्ट्रीज ऐसी भी है जो कि वेस्ट चीज़ों को, जो उसका कचरा होता है तो उसको रिवर में यानी कि नदी में बहा देता है और नदी को गंदा कर देता है, पॉल्यूट यानी कि गंदा कर देता है, नदी के पानी को गंदा कर देता है। In such rivers the water animals like fish die. और उस नदी में जो भी जीव जंतु रहते हैं, मछली के अलावा और भी जो जीव जंतु रहते हैं वो सब मर जाता है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर एफ का आंसर। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इसको कॉपी में नोट कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे देखते हैं। नेक्स्ट हमारा जी पॉइंट वन में translate the following into English. यहाँ पर हिंदी में कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, हम इसका इंग्लिश मीनिंग करेंगे। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है सेंटेंस, इसका हिंदी सेंटेंस है, भारत में अनेक प्रकार के पक्षी पाए जाते हैं। तो इसका हो जाएगा various kinds of birds are found in India. Found का मतलब होता है पाया जाना, वेरियस मतलब विभिन्न तरह का या फिर अलग अलग तरह का। तो various kinds of birds are found in India. Next है, नेक्स्ट है यहाँ पे, वे विभिन्न रंग और आकार के होते हैं। तो इसका हो जाएगा they are of different colours and shape. Shape मतलब आकार और कलर मतलब रंग, डिफरेंट मतलब अलग, और दे का मतलब होता है वे, वे अलग, वे विभिन्न रंग और आकार के होते हैं। They are of different colour and shape. Next है उनमें से कुछ देखने में बहुत सुंदर होते हैं। इसका हो जाएगा some of them are beautiful to look at. Next है मोर उनमें से एक है, peacock is one of them.
लास्ट सेंटेंस है, यह भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। It is the national bird of India. तो ये हो गया हमारा आज का ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट। और नेक्स्ट एक्टिविटी है collect pictures of four birds you like most and paste in the boxes given below. तो यहाँ पर ये करना है कि चार ऐसे बर्ड का पिक्चर आपको कलेक्ट करना है जो आपको पसंद है और इसको इस बॉक्स में क्या करना, फिल कर देना है। ठीक है, किसी भी चार बर्ड का आप पिक्चर कलेक्ट करेंगे और यहाँ पर चारों को इसमें चिपका देंगे या फिर इसको किसी तरह से फिल कर देंगे। ठीक है, सो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा आज का ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट होता है। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम लेसन फाइव पढ़ेंगे, आई हैड अ डव। ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।